Hi everyone, welcome to my YouTube channel. So today we will see the point of inflection. What is point of inflection? In the last video we have done the what is local maxima, local minima, and in that video we have seen the one example of the point of inflection. So point of inflection हमने उधर भी समझा था, इधर भी हम समझेंगे कि डेफिनेशन ये कहती है कि point Of inflection, कई बार आप कुछ ऐसी स्पेलिंग देखोगे, कई बार आप ये देखेंगे ई एक्स आई ओ एन और कहीं पे लिखा होगा E C T I O N, दोनों का मतलब एक ही है। ये एक ऐसा पॉइंट होता है कर्व के ऊपर जहां पर y is equals to f x की जो कॉन्केविटी है वो आपकी चेंज होती है। कॉन्केविटी यानी जहां से कर्व जो है उस पॉइंट के बाद या तो डाउन जा रहा है या तो अप जा रहा है। आप इस ग्राफ से समझिए, इस ग्राफ में आप देखेंगे जहां पे आपका एफ डबल डैश सी है, इसके जस्ट लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखेंगे कर्व कैसा जा रहा है, कॉन्केव डाउन में जा रहा है, और राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो कर्व कैसा जा रहा है, कॉन्केव अप पे जा रहा है। कॉन्केव अप यानी जो कर्व का मुंह है ऊपर की तरफ खुल रहा है, कॉन्केव यानी गुफा, और कॉन्केव डाउन मीन जो कर्व है वो नीचे की तरफ जा रहा है। ओके, तो ये वो पॉइंट होता है जहां पे आपका जो कर्व की कॉन्केविटी है वो आपकी चेंज हो रही होती है, यानी अप से डाउन या डाउन से अप। ये आपका लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा पॉइंट नहीं होता है, तो don't confuse with that. तो एक तरीका तो हमने उसमें सीखा था जब हमने लास्ट वीडियो करी थी कि point Of inflection कैसे फाइंड आउट करते हैं। Point of inflection find out करने के लिए हमने उसमें देखा कि हमने एफ डैश एक्स निकाला, उधर से क्रिटिकल पॉइंट निकाला, और जब हमने उसको एफ डबल डैश सी में पुट करा तो हमें क्या मिलता है, जीरो मिलता है। और उधर से हम कहते हैं कि नीदर मैक्सिमा नीदर मिनिमा, इसका मतलब क्या है कि ये आपका क्या है, point Of inflection है। लेकिन वो तो ठीक है, लेकिन इधर से मैं आपको नया मेथड से समझा रहा हूं जो कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसमें क्या करना है, तो स्टार्ट करते हैं अपने एग्जाम्पल से हम। जो भी आपको क्वेश्चन गिवन हो, suppose the f x is given to you, f x is given to you, आपको क्या करना है, सबसे पहले इसका डबल डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है। डबल डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे। फर्स्ट डेरिवेटिव हो जाएगा three x square minus four x minus eight. Double derivative करेंगे तो डबल डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, यानी इसी जो फर्स्ट डेरिवेटिव निकला है इसका अगेन डेरिवेटिव करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स एक्स माइनस फोर। अब आपको जो क्रिटिकल पॉइंट है ना, पिछली वीडियो में हम क्रिटिकल पॉइंट कहाँ फाइंड आउट करते थे, लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमा के लिए हम फर्स्ट डेरिवेटिव से फाइंड आउट करते थे। अब जो आपको है क्रिटिकल पॉइंट कब फाइंड आउट करना है, सेकंड डेरिवेटिव से फाइंड आउट करना है point Of inflection निकालने के लिए। तो सेकंड डेरिवेटिव से कैसे निकालेंगे, सेकंड डेरिवेटिव को आप इक्वल्स टू जीरो रख दीजिए। जब आप इक्वल्स टू जीरो रखेंगे, इक्वल्स टू जीरो रखेंगे तो इधर से आपको x की वैल्यू मिल जाएगी फोर बाय सिक्स। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिल जाएगी x की वैल्यू टू बाय थ्री। अब हमें चेक करना है कि क्या ये point of inflection है तो कैसे चेक करेंगे? आप स्टेप थ्री देखिए। अगर ये f डबल डैश एक्स के अंदर ये x की वैल्यू रखने के बाद अगर जो साइन है वो चेंज होता है तो हम क्या कहेंगे कि ये आपका point of inflection है, अदरवाइज नहीं है। यानी आपको सेकंड डेरिवेटिव से क्रिटिकल पॉइंट फाइंड आउट करना है और फिर ये point f double dash x में ही पुट करना है और देखना है उसके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे अगर साइन चेंज होता है पॉजिटिव से नेगेटिव पे या नेगेटिव से पॉजिटिव पे तो वो point of inflection है, अदरवाइज नहीं होगा। तो आप क्या कीजिए, x को slightly less than two by three कुछ भी लेट कीजिए, कुछ भी लेट कीजिए x को स्लाइटली लेस देन क्या होना चाहिए, less than two by three होना चाहिए। अगर टू बाई थ्री से लेस देन है, टू बाई थ्री से लेस देन है, इसका मतलब आप जीरो ले सकते हैं। आपका एफ डबल डैश एक्स क्या आया था, सिक्स एक्स माइनस फोर। आपका एफ डबल डैश आया था सिक्स एक्स माइनस फोर। अब अगर x को टू बाई थ्री से कुछ भी लेट करते छोटा, वैसे तो स्लाइटली देखते हैं, मैं आपको जीरो पुट करके दिखाता हूँ क्योंकि वो भी क्या है, टू बाई थ्री से छोटा है। तो जब आप जीरो पुट करेंगे आपको जीरो माइनस फोर क्या मिलेगा, माइनस फोर मिलेगा। ये क्या है, लेस देन जीरो। तो एफ डबल डैश एक्स कैसा मिल रहा है, लेस देन जीरो मिल रहा है। अब आप कोई भी एक्स की वैल्यू जो टू बाई थ्री से बड़ी है, टू बाई थ्री से बड़ी है, तो आप क्या करेंगे, वन रख के देख लीजिए। अगर आप वन पुट करेंगे एफ डबल डैश एक्स के अंदर तो आपको क्या मिलेगा, six minus four that is two. तो ये क्या है, ये तो पॉजिटिव है, यानी जो साइन है वो कैसे जा रहा है, नेगेटिव से पॉजिटिव पे जा रहा है। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो इसका मतलब क्या है, there exist an inflection point, कि इधर inflection पॉइंट एग्जिस्ट करता है और आपको x तो मिल गया है टू बाई थ्री, एक पॉइंट तो मिल गया है, लेकिन अब y भी फाइंड आउट करना है inflection. कोई भी पॉइंट कैसे लाई करता है, कोऑर्डिनेट की फॉर्म में, यानी x कॉमा वाई की फॉर्म में लाई करता है। तो y फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एफ एक्स पता चल गया, that is f f f x is equals to x cube minus two x square minus eight x, ये आपका क्वेश्चन था। अब इधर क्या करना है, आपको x को टू बाई थ्री पुट कर देना है। जहां जहां x है वहां पे आप टू बाई थ्री पुट कीजिए, जो आपकी वैल्यू आएगी वो किसके इक्वल होगी, एफ ऑफ एक्स का दूसरा नाम क्या होता है, y। एफ ऑफ एक्स का दूसरा नाम होता है y। तो आपका ये x और y कोऑर्डिनेट फॉर्म हो गई, ये आपका हो गया inflection पॉइंट। inflection पॉइंट क्या हो गया, two by three comma minus sixty one sixty upon twenty seven. तो I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सबसे पहले आपको f double dash find out करना है और फिर क्रिटिकल पॉइंट फाइंड आउट करना है एफ डबल डैश एक्स से। अगर वो क्रिटिकल पॉइंट की value f double dash x में रखने से अगर आपका साइन चेंज होता है पॉजिटिव से नेगेटिव या नेगेटिव से पॉजिटिव, तो वो inflection पॉइंट होगा, अदरवाइज नहीं। और दूसरा पॉइंट फाइंड आउट करने के लिए जो आपको क्वेश्चन गिवन होता है उसके अंदर आप एक्स को पुट कर दीजिए, उधर से आपको दूसरा पॉइंट मिल जाएगा। तो आगे हम और भी बेहतरीन क्वेश्चन करेंगे जिससे आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी जो है वो अच्छे से होएगी। तो सेकंड क्वेश्चन, सीधा second question. So first find the f double dash x. So for the f double dash x you have to first find the single derivative, that is first derivative. So you will get the first derivative, that is 6x square minus 12x plus 6. What will be f double dash x? F double dash x will be 12x minus 12. Now put f double dash x is equals to 0. After putting this, you will get, what is the value of x? You will get x is equals to 1. So you will get the 1. Now you have to check at 1 that it is it a inflection point or not. So put any value less than 1 in f double dash x. So your f double dash x is 12x minus 12. If you consider any value which is less than 1, suppose take 0. So 0 minus 12, it means you will get less than, yani you will get negative value. But if you consider any value which is greater than 1 and if you put in 12x minus 12, you will get the positive value. You can put any value which is greater than 1, 2, or you can also put 1.5, 1.1, you will get the positive value. So you can say the sign changing from minus to plus, that is negative to positive. So there exists a point of inflection. If the point of inflection exists, then what is the value of the second coordinate? So this is your question. Put x is equals to 1. So I have put x is equals to 1, you will get y is equals to 7 after putting the x is equals to 1. So your inflection point is 1 comma 7. So your inflection point is 1 comma 7. So that's all for the example number 2. I hope आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा एंड अब आपको कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा, क्योंकि लास्ट क्लास में हमने लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा भी सीख लिया था। अब हम बढ़ते हैं next question. X cube, f of x is given to you, x cube, देखिए f of x, f dash x आपका क्या आएगा, three x square. F double dash x क्या आएगा आपका, सिक्स एक्स आएगा। अब इस एफ डबल डैश एक्स को आप जीरो के इक्वल पुट कीजिए। जैसे ही आप जीरो के इक्वल पुट करेंगे आपको एक्स की वैल्यू क्या मिल जाएगी, जीरो मिल जाएगी। अगर आपका एक्स लेस देन जीरो है, अगर आपका एक्स लेस देन जीरो है, इस एफ डबल डैश एक्स के अंदर कुछ भी वैल्यू जीरो से लेस देन रख के देख लीजिए, आपको ग्राफ कैसा मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। आपको वैल्यू कैसे मिलेगी, नेगेटिव। और अगर एक्स की कोई भी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो रखेंगे तो आपको f double dash x positive मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको जो साइन है वो कैसा जा रहा है, नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहा है। अगर आप ग्राफ से समझना चाहें तो ये इसका एक्स क्यूब का ग्राफ है। आप देख पा रहे होंगे कि जीरो के बाद जीरो के राइट हैंड साइड पे ग्राफ की कॉन्केविटी चेंज हो रही है। ये देखो कॉन्केव अप जा रहा है, ये कॉन्केव डाउन जा रहा है।
जीरो के बाद इस ग्राफ को आप बहुत जूम करके आप नेट पे एक्स क्यूब का ग्राफ देखें तो जीरो पॉइंट जीरो एक point of inflection आ रहा है एक्स क्यूब के ग्राफ के अंदर जहां पे कॉन्केविटी चेंज हो रही है। तो ये मैंने आपको ग्राफ से भी समझा दिया। तो आपका point of inflection तो एग्जिस्ट करता है, लेकिन वो क्या कोऑर्डिनेट है तो आप देख पा रहे होंगे ग्राफ में भी। तो इधर भी मैं वैल्यू निकाल के दिखाता हूँ। जो आपको एफ ऑफ एक्स गिवन है उसके अंदर आप एक क्रिटिकल पॉइंट को पुट कर दीजिए। हमने जीरो पुट करा तो आपको y क्या मिल गया, जीरो। तो आपको point of inflection क्या मिल गया, zero. So that's all for the that is third example number three. I hope आपको एक्स क्यूब का क्वेश्चन भी समझ में आया, आ गया होगा और ये आपने ग्राफ से भी हम कैसे देख सकते हैं ये भी आपको पता चल गया होगा। ये जो एक क्वेश्चन है आप देख पा रहे होंगे, this question is for your homework, that is x to the power four minus twenty four x square plus eleven. This part is for your homework and I want you to solve it because इससे आपको पता चलेगा कि आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर नहीं हो रहा we will take the class further, और अगर हो गया है तो write down your answer in the comment section so that those who have done the question they can recheck और वेरीफाई their answer. एक लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, that is minus x to the power four plus four x cube plus fifteen x square plus twelve x plus one. इसके अंदर आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिलेगी। देखिए इस क्वेश्चन में आपके जो क्रिटिकल पॉइंट है एक नहीं निकलेंगे, दो निकलेंगे। देखिए कैसे। तो आपको सबसे पहले f dash x find out करना है, हमने f dash x find out करा। फिर f double dash x find out करना है, हमने f double dash x find out करा। ये इधर तक तो आप कर लेंगे, इधर आपको क्या करना है, आपको f double dash x equal to zero रखना है। जीरो रखना है तो जीरो रखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, आप कुछ इस तरीके से देखेंगे। इस सेकंड स्टेप में मैंने क्या करा, माइनस सिक्स को मैंने कॉमन ले लिया, then आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने के बाद मैंने मिडल टर्म स्प्लिटिंग मेथड लगाया और इधर से मेरी x के तीन फैक्टर, दो फैक्टर बन गए, that is x plus one and x minus five. इधर से आपके दो x की वैल्यू निकलेंगी, that is minus one and five. तो अब हमें we have to check on each and every point that is that point is point of inflection और नॉट. ओके, जैसे हम local maximum local minimum find out करते हैं, ऐसे we have to find at each and every point, every critical point that is it point of inflection और नॉट. तो when x is equals to minus one, अगर x आपका माइनस वन होता है then f double dash x कैसा होगा, आप पुट करके देखिए। जब x minus one होगा, ये आपका f double dash x ही तो है, इसी को जो सॉल्व करा है। अगर x minus one होगा तो आप देखेंगे x की वैल्यू कैसे जाएगी, पहला फैक्टर तो आपका क्या है, नेगेटिव है, अगर आप x को माइनस वन से कुछ भी लेस रखेंगे तो ये फैक्टर क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। अगर x को माइनस वन से नेगेटिव कुछ भी रखेंगे तो x minus five ये भी आपको नेगेटिव मिलेगा। तो negative negative positive, positive negative is negative, तो ये फैक्टर आपको कैसा मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। अगर आप x की कोई भी value greater than minus one रखते हैं तो देखिए, अगर आप x की कोई भी value greater than minus one रखते हैं, सपोज हम जीरो पुट करते हैं, जीरो पुट करने पे it will be negative because इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। This will be positive, zero plus one, zero minus five you will get negative. तो negative negative is positive, तो this is positive. तो you can say you the sign is changing from negative to positive. So there exist an inflection point, inflection point यहाँ एग्जिस्ट करता है। अब x को हम 5 पे भी चेक करेंगे। When x is equals to 5, when x is less than 5, जब x less than 5 के अंदर आप कोई भी value, suppose I took the 4, so if I took the 4 it will be negative, 4 plus 1 will be positive, 4 minus 5 will be negative. Then you can see the negative positive is negative, negative positive is positive. Okay, so you will get what? You will get greater than 0, that is positive. If x is greater than 5, अगर x greater than 5 जाता है, then see that suppose I took x is equals to 6, x is equals to 6, it means it will be negative, 6 plus 1 will be positive and 6 minus 5 will be positive. So you will get, you will get negative value. So it means f double dash x will be less than equals to 0. So here sign again changing from positive to negative. If the sign changing from positive to negative, then there also exists point inflection point. So if there exists inflection point, it means the whatever the question given to you, you have to find the another coordinate at every critical point, because both points are your critical point. So when x is equals to minus 1, put x is equals to minus 1 in the question. After putting this, you will get y is equals to 9.5. So your first coordinate will be minus 1 comma four point nine point five. Now at x is equals to 5, at x is equals to 5, after putting x is equals to 5, you will get y is equals to 573.5. So it means your second coordinate is 5 comma 573.5. So you get the two inflection points, that is minus 1 comma 9.5 and 5 comma 573.5. So it is not necessary कि क्वेश्चन में एक ही inflection point हो, it may be possible कि आपके दो inflection point हो. Similarly, like it is not necessary that a question contain uh, only one local maximum or local minima. It may be possible it contain more than one local maximum and local minima. Now see the graph of this question. So Here you are getting minus 1 comma 9.5 and here is 5 comma 573.5. If you consider the point minus 1 comma 9.5, on the left side of minus 1 comma 9.5 you can see the concave is down, the graph is concave down, and on the right hand side you can see the graph is concave up. Similarly, consider the second point, that is 5 comma 573.5. On the left hand side the graph is concave up and on the right hand side the graph is concave down. So you can see from the graph also that is the concavity of the graph is changing at the two point. So I hope this example is clear to you. Okay, so don't forget to do this homework question. So I hope you understood the video, and if you understood, please like, subscribe and share, and thank you for watching this video.